घुटनों में अक्सर रहता है दर्द तो अपना कर देखिए ये घरेलू उपाय। ये छोटी सी घरेलू उपाय आपकी हड्डियों, जोड़ों और कमर का दर्द हमेशा के लिए गायब करने वाली है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको पूरा जानकारी मिले, क्योंकि यदि आप चाहते हैं आपकी हड्डियों और जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द हमेशा के लिए ठीक रहे और 90 साल तक भी कभी आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं हो, तो आपको ये वीडियो अच्छे से देखना है कि आपकी कमर और घुटने का दर्द सात दिन के अंदर अंदर ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। Hello everyone, nootan's world DMK आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है। फ्रेंड, घुटनों में दर्द होना, घुटनों से कटकट की आवाज़ें आने, घुटने से ग्रीस खत्म हो जाना, ये सभी चीज़ आजकल के समय में आम होते जा रही है। बड़े बच्चे, बुजुर्ग सभी में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। कुछ खराब लाइफस्टाइल के कारण ही ये सब प्रॉब्लम देखने को मिलती है।
विटामिन
विटामिन बी थ्री और कैल्शियम की कमी के कारण भी हड्डियों और जोड़ों में दर्द होती है, घुटनों में कटकट की आवाज़ें आती है, ग्रीस की कमी हो जाती है, गठिया और अर्थराइटिस जैसे समस्या का भी सामना करना पड़ सकता है। तो चाहे किसी भी वजह से आपके हड्डियों, जोड़ों और घुटनों में दर्द हो रही है, कटकट की आवाज़ें आ रही है, ग्रीस की कमी हो गई है, चाहे जिस भी वजह से प्रॉब्लम हो रही है, मैं जो घरेलू उपाय लेके आई हूँ, ये घरेलू नुस्खा बहुत ही चमत्कारी है और बस सात दिन में आपको यह असर दिखाना स्टार्ट कर देगी और नियमित सेवन आपकी हड्डियों और जोड़ों के दर्द से आपको हमेशा के लिए निजात दिला सकती है।
है। आज जी
हाँ फ्रेंड, आज का नुस्खा इतनी चमत्कारी है कि ये शरीर में हर तरह की कमी को पूरा करने का ताकत रखती है, जो कि हड्डियों और जोड़ों के दर्द की वजह बनती है।
है कि इस नुस्खे के सेवन से
आपका 90 साल तक भी कभी भी कैल्शियम की कमी नहीं होने देगी। घुटनों में गैप की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी, घुटनों से ग्रीस ख़त्म हो गई है वो भी बनने लग जाएगी। ये बहुत ही चमत्कारी नुस्खा है। और सीढ़ियाँ चढ़ने में जो कटकट की आवाज़ें होती है, दर्द महसूस होती है, कमर घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द आप महसूस करते हैं, तो ये सभी प्रॉब्लम इससे ठीक होने वाली है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन से घरेलू उपाय है जिसके सेवन से आपकी कमर, घुटनों और हड्डियों का दर्द हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो सकता है।
पहला उपाय है
कि आप रोज़ अपने डाइट में करीब दो से तीन चम्मच तक प्योर घी, गाय का घी आपको सेवन करना है। जी हाँ फ्रेंड, गाय का घी सेवन यदि आप करते रहेंगे तो आपके घुटनों में कभी भी ग्रीस की कमी नहीं होगी, घुटनों से कटकट की आवाज़ें आना बंद हो जाएगी, घुटनों में, हड्डियों में जो दर्द उठती है वो दर्द हमेशा ठीक हो जाएगी। तो अपने डाइट में आप घी को ज़रूर ऐड करें, ये बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी। आप कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आपको फ़ायदा नज़र आने लग जाएगा। अब जो दूसरी चीज़ लेनी है वो है एक मुट्ठी आपको भुना हुआ चना लेना है, करीब तीन चार इंच जितना आप गुड़ ले लीजिए, पुराना गुड़ हो तो और भी अच्छी है।
पुराना
इसके साथ ही आपको हल्का गर्म दूध लेना है। फ्रेंड, गुड़ लेने से आपके खून की कमी दूर होती है क्योंकि गुड़ में आयरन प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। ये आपकी डाइजेशन इंप्रूव करती है, बीपी कंट्रोल करती है, मेटाबॉलिज्म अच्छा होता है और पेट को ये हेल्दी रखने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है।
और जब पेट
हेल्दी होगा तो आपके शरीर की सेवेंटी टू एट्टी परसेंट बीमारियाँ अपने आप ही ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। इसके साथ ही साथ गुड़ में कैल्शियम और फास्फोरस भी होता है जो हड्डियों में बहुत ही ज़्यादा मजबूती देता है, शरीर को भी मजबूत बनाता है और चुस्ती फुर्ती से भरा हुआ रखता है।
है
यानी कि आप कभी भी दिन भर में थकान महसूस नहीं करेंगे, आप हमेशा दिन भर चुस्ती फुर्ती से भरे रहेंगे और इम्यूनिटी को बूस्ट करती है, जिससे कि आप से बड़ी बीमारियाँ छू भी नहीं सकती है।
बड़ी
अब साथ ही साथ चने के फायदे की बात की जाए तो ये आपका वजन को कंट्रोल करता है, मोटापा से बचाता है, कैंसर से बचा के रखता है, हृदय स्वास्थ्य के लिए और कोलेस्ट्रॉल के लिए बेस्ट होती है, यानी कि बैड कोलेस्ट्रॉल कभी भी आपको बनने नहीं देगी और हार्ट हेल्थ के लिए बेस्ट होती है, कभी भी आपको हार्ट की समस्या नहीं आने देगी। पाचन तंत्र मजबूत करती है, हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होती है। ये आपकी हड्डियों में ताकत प्रदान करती है, हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करती है। तो इस रेमेडी को सेवन करने के लिए आपको एक मुट्ठी चना लेना है और करीब तीन से चार इंच जितना आप गुड़ ले लीजिए और ये दोनों को चबा चबा के खाइए और एक ग्लास हल्का गर्म दूध आपको पीना है। ऐसा आप रोज़ाना इस तरह से सेवन कीजिए तो आपके शरीर में कभी भी कैल्शियम की कमी नहीं होगी और हड्डियाँ मजबूत बनेगी। हड्डियों से जो कट-कट की आवाज़ें आती है वो ख़त्म होगी, ग्रीस बनना स्टार्ट होगा और आपके कमर घुटनों का दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा।
इसका सेवन आप दिन भर में
कभी भी कर सकते हैं, सुबह नाश्ते के समय करिए या फिर बारह बजे खाना खाने से एक घंटा पहले करिए या एक घंटा के बाद कीजिए। अब मैं आपको दूसरा उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ। इसके लिए आपको मेथी का दाना लेना होगा। मेथी अपने डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए फ्रेंड। यदि आप इसका सेवन करते रहेंगे तो आपकी बहुत सारी बीमारियाँ ठीक हो जाएगी। साथ ही आपको कभी भी वात संबंधी प्रॉब्लम नहीं होगी, यदि यानी कि कभी भी आपको जोड़ों और हड्डियों में दर्द नहीं होने देगी, कभी भी आपको घुटनों में जो कट-कट की आवाज़ें आती हैं वो नहीं होगी और ग्रीस कभी कम नहीं होने देगी। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है वात रोगों को ठीक करने के लिए। तो इसे सेवन करने के लिए आपको एक गिलास पानी लेना है और उसमें एक चम्मच मेथी का दाना को डाल देना है। रात भर इसी तरह भिगो के आप इसे छोड़ दें और सुबह में इस पानी को या तो आप उबाल के पीजिए या फिर आप इस पानी को पी जाइए और मेथी दाना को चबा चबा के खा लीजिए।
इसे
ये दोनों में से कोई भी तरीका आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेथी दाना को डाइट में ज़रूर शामिल करना है फ्रेंड। मेथी का पानी ज़रूर पीना है। ये बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियों को कंट्रोल करने का ताकत रखती है और हड्डियों को मजबूत करती है, वात से संबंधित सभी बीमारियों को दूर करती है, घुटनों, जोड़ों और कमर के दर्द को दूर करती है, घुटनों से कटकट की आवाज़ें जो आती है वो ठीक होती है।
और साथ ही साथ
बहुत बड़ी से बड़ी बीमारियां आपकी कंट्रोल होना होना स्टार्ट हो जाएगी। ये आपको सात दिन में असर दिखाना स्टार्ट कर देती है। इसका सेवन आपको सुबह सुबह खाली पेट करना है।
और इसे नियमित रूप से आप करीब एक महीना कीजिए। मुझे विश्वास है आप सबों के लिए वीडियो बहुत फ़ायदेमंद होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को, ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर लें, ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे।